जय श्री श्याम एवरीवन। तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं न्यू स्कीम यानी कि मई 2024 के CA Foundation के अकाउंट्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स विद आसान टॉपिक कौन कौन से हैं कि अकाउंट्स के अंदर मई 2024 के अंदर जो न्यू स्कीम आने वाली है वहां पर easy topic with important topics कौन कौन से हैं, मतलब कि वो टॉपिक आसान भी है और इंपॉर्टेंट भी है। आज की वीडियो में इस पे बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम। तो new scheme CA foundation account topic. अब सबसे पहले मैं बात करूं तो सबसे आसान टॉपिक BRS, old scheme में भी था, न्यू स्कीम में भी है। बच्चे इसे 11th में पढ़ चुके होते हैं और बहुत ही आसान टॉपिक होता है। 11th में भी आसान लगा था तो यहाँ तो आसान लगेगा ही। तो हर बार क्वेश्चन देखने को मिलता है 5 से 8 नंबर का। तो आप ये इस बार भी अभी आपका चैप्टर जो है न्यू स्कीम में भी है, तो ये आसान टॉपिक है। बिल ऑफ एक्सचेंज ये भी बच्चे पढ़ के आ चुके हैं 11th 12th के अंदर। यहाँ पर एकोमोडेशन वाला थोड़ा सा पॉइंट बच्चों को थोड़ा सा दिक्कत देता था, बट बाकी चैप्टर बहुत आसान है और एकोमोडेशन एक बार समझ आने के बाद वो भी आसान हो जाता है। इससे भी हमेशा क्वेश्चन इसकी जो वेटेड एवरेज कहूँ मैं वो 5 से 8 नंबर की आती है। Rectification of error 11th class में बच्चों को थोड़ी सी दिक्कत देता था, बट अब CA Foundation आते आते आपके दिमाग का लेवल थोड़ा बढ़ चुका है, तो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर अब आपको आसान लगता है क्योंकि अब इससे ज़्यादा टफ टॉपिक आप पढ़ के आ चुके हैं। तो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर भी एक आसान टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके अलावा अब ये जो इस बार नई स्कीम में ऐड हुए हैं ये वो दोनों चैप्टर, तीनों chapter, redemption of debenture, redemption of preference shares. पहले ये टॉपिक इंटर में हुआ करते थे, हाँ जी, पहले ये टॉपिक इंटर में हुआ करते थे, अब मई 2024 में फाउंडेशन में आएंगे। सर अभी आप कह रहे थे कि हमें आप ईजी टॉपिक बताओगे, वो जो इंपॉर्टेंट भी है। अब आप कह रहे हो कि इंटर में हुआ करते थे, अब फाउंडेशन में आ गए, फिर ये आसान कैसे होंगे? तो ये तो टफ हो गए बेटा। इंटर के अंदर भी आसान थे और फाउंडेशन के अंदर भी आसान ही है ये। अगर आपको थोड़े बहुत बेसिक्स आते हैं तो ये चैप्टर बहुत आसानी से समझ आ जाएंगे। वहाँ पर इंटर लेवल में रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर में ओन डिबेंचर वाला कंसेप्ट भी था, जबकि यहाँ पर नहीं है। रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स बहुत आसान है, कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं है। बोनस एंड राइट इशू ये भी बहुत आसान है, ठीक है जी। कहीं ना कहीं इसका आपने कंपनी अकाउंट में जिक्र सुना हुआ है बोनस इशू राइट इशू के बारे में, जब आप 12th class में कंपनी पढ़ते थे। बट आप देखेंगे कि अब उसकी अकाउंटिंग कैसे होती है, तो फ्री के नंबर है लगभग इन तीनों चैप्टर की बेटे 10 मार्क्स से 15 मार्क्स के बीच आप मान के चलिए, इतने मार्क्स के आने की उम्मीद है। उसके अलावा अगर हम बात करें final accounts NPO, final account बच्चे 11th class में 12th class में पढ़ के आते हैं, आसान है। थोड़ा सा यहाँ पर आपका जो चैप्टर होता है वो लेंदी होता है या क्वेश्चन लेंदी होता है, बाकी है बहुत आसान अगर आप एक स्ट्रेटजी वाइज उस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो। फाइनल अकाउंट आसान है और इंपॉर्टेंट है क्योंकि 10 से 15 नंबर का क्वेश्चन हर बार देखने को मिलता है। एनपीओ अगर आपको फाइनल अकाउंट समझ आ गया है तो एनपीओ भी समझ आ जाएगा, सिर्फ एक सब्सक्रिप्शन की एडजस्टमेंट और कंज्यूमर की एडजस्टमेंट नहीं होती है, बाकी सब आसान है। तो 10 से 15 नंबर का टॉपिक, अब मेरे को इंपॉर्टेंट टॉपिक भी बताने हैं, तो ये वाले टॉपिक आसान है अगर आपको थोड़ी बहुत अकाउंटिंग समझ आने लगी है तो। कंपनी अकाउंट मैंने कहा वैसे ये वाले तीनों टॉपिक आपके कंपनी अकाउंट में आ जाएंगे, बट मैंने यहाँ पर क्यों लिखा क्योंकि नए हैं और उसके अलावा आसान है। कंपनी अकाउंट में यहाँ पर मेरा मतलब है issue and forfeiture of share और उसके अलावा इशू ऑफ डिबेंचर से, ठीक है जी। रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स यहाँ डाल दिया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिनको अगर आप अच्छे से कर लें तो 60-70 नंबर आराम से इन्हीं टॉपिक से आ जाते हैं। 50-60 नंबर का टॉपिक पेपर यहीं पर से आराम से आ जाता है, तो कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। तो आप इन टॉपिक से स्टार्ट कर सकते हैं अपनी मई 2024 की पढ़ाई, ठीक है जी। तो चलिए ऐसी ही नई नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो जानने के लिए बने रहिए हमारे चैनल से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, all the best, thank you, जय श्री श्याम। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और दोस्तों तक पहुंचाइए इस वीडियो को कि मई 2024 के न्यू स्कीम के important topics. Thank you so much, जय श्री श्याम।